आज हम बात करेंगे ट्रडिशनल व्सक्तियाज मार्केट प्लैस आज तक यूजट सब kitchen करेंगे गलगद करेंगे ट्रडीशनल सबस्ड़ाइचनल ऐसाओ के अंदर जो buyers है या जो recruiters है या clients है वो job post करते हैं और जो freelancers है वो उन jobs के ओपर apply करते हैं right on the other end जो non-traditional marketplaces है तो उनके अंदर क्या होता है non-traditional के अंदर जो sellers हैं वो अपनी services लगा देते हैं और जो buyers है या clients है वो उन services को देखते हैं जो भी service उन्हें पसंद आती है या उन्हें चाहिए होती है वो उस बंदे को खुद अब्रोज करके उसको hire कर लेते हैं right अब जो ट्रेडिशनल marketplace है अब फरक एक traditional marketplace है क्योंकि इसके उपर काम कुछ इस थरह से होने वाला है कि जो buyer है या client है वो different jobs post करेगा और आपको अपनी screen के उपर वो jobs नजर आ रही होंगी उसके बाद जो भी job आपकी skill को match कर रही होगी या आप वो task specific perform कर सकते होंगे आप उसके लिए अपना प्रपोजल यह cover letter बेज़ेंगे प्रपोजल यह cover letter क्या होता है अगे चलके हम detail के अंदर समझेंगे लेकिन cover letter का मतलब यह है कि उसे एक proposal बेज़ेंगे कि यह काम जो आपने बताया यह मैं इस तरह से कर सकता हूं और मेरे में यह skills और अगर उसको आपका प्रपोजल और आपका cover letter पसंद आया तो वह आपको टेक्स करेंगो आपको हायर कर लेगा उस पेस्टीक टास्क के रेलेमेंट तो इसको हम कहेंगे कि च्रेडिशनल मार्केट प्लेट्वे मेंट रप्रक्थरना मार्केट प्लेज हैं और किसी के आपर हम समझ आया होगा के ट्रेडिशनल मार्केट प्लेश yi